नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल कृष्णा में स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए एक नई वीडियो, जिसमें आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस प्रकार अपने किसी भी dd free dish के रिसीवर में अपने जो चैनल हैं वो search कर सकते हो। तो देखते रहिए हमारे इस वीडियो को बिना स्किप किए। तो सिंपल अपने चैनल को search करने के लिए यदि आप अपने जो रिसीवर है उसमें नए चैनल लाना चाहते हैं तो वो search के द्वारा आ जाते हैं। तो आपको search करने के लिए सिंपल क्या करना है, dd free dish की जो रिमोट रहता है उसका जो मेनू बटन है उसको दबा देना है, जिससे उसकी सेटिंग आ जाएगी। अब आपको सिंपल क्या करना है, एक ऑप्शन दिखाई देगा प्रोग्राम सेटअप का, इस पर क्लिक कर देना है, मतलब इस पर ओके दबा देना है। ओके दबाने के बाद अब आपको क्या करना है, सिंपल नीचे जाना है, ऑटो स्कैन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर ओके दबा देना है। जैसे ही ऑटो स्कैन के ऑप्शन पर ओके करते हो तो इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। अब आपको सिंपल क्या करना है, एक बार और ओके दबा देना है। जैसे ही आप एक बार और ओके दबा देते हो तो आपकी जो search है वो शुरू हो जाती है। इससे क्या होगा, यदि आपकी गलती से कुछ चैनल डिलीट भी हो गए हैं तो वो सारे चैनल यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे ये search हंड्रेड परसेंट हो जाती है, आपके सारे चैनल आ जाएंगे। तो दोस्तों आपको सिंपल जैसी search हो रही है तो उसके बीच में आपको कुछ नहीं करना है, ना ही इसको क्रॉस करना है, ना मेनू बटन दबाने, कुछ नहीं दबाना है। आपको सिंपल जब तक कि हंड्रेड परसेंट हमारी प्रोसेस ना हो जाए आपको कोई भी बटन नहीं दबाना है। तो आप देख सकते हैं हमारी प्रोसेसिंग चल रही है और ये प्रोसेसिंग चालीस परसेंट हो चुकी है। एक साइड आपके यहाँ पर टीवी के जो चैनल लिस्ट दिखाई देगी, एक साइड आपके रेडियो के चैनल लिस्ट दिखाई देगी। तो आप देख सकते हैं हमारी टीवी की चैनल लिस्ट आ रही है, लेकिन रेडियो की अभी नहीं आ रही है, थोड़ी देर बाद वो भी आने लगेगी। तो इस प्रकार हमारे जो चैनल हैं वो सारे search हो जाते हैं। आप देख सकते हैं हमारी पैंसठ परसेंट छियासठ परसेंट सर्चिंग चलने लगी है। और दोस्तों हमारी जो रेडियो चैनल की लिस्ट थी वो भी यहाँ पर आने लगी है। आप देख सकते हैं हमारी जो रेडियो चैनल की लिस्ट थी वो भी यहाँ पर आने लगी है। तो जैसे ही ये हंड्रेड परसेंट हो जाती है, अभी छियासी परसेंट हो चुकी है। आप देख सकते हैं हमारी नवासी परसेंट हो गई है। धीरे धीरे ये सारी जो प्रोसेसिंग है वो हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। तो हमारी जो प्रोसेसिंग है वो search होने की वो हंड्रेड परसेंट हो चुकी है। आप देख सकते हैं हमारी जो प्रोसेसिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। आप अब सारे जो चैनल थे हमारे वो सारे चैनल यहाँ पर आ गए हैं। तो इस प्रकार आप किसी भी रिसीवर में बड़ी आसानी से search कर सकते हो और यदि गलती से आपके जो चैनल डिलीट हो गए हैं वो नए चैनल आप यहाँ पर ला सकते हो। दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सीधे आप तक पहुंच सकें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।